हाई दोस्तों आज की मूवी का नाम है बास्टर्ड जो 2019 में रिलेज हुई एक साय के थ्रिलर मूवी है मूवी 17 साल के डैन के उल्टी करने के साथ शिरू होती है ज्यादा ड्रिंक करने की वज़ा से वो उल्टी कर रहा है उसका भाई रॉबी और वास उसे कार से घर चोड़ने के ले जाते हैं और तीनों ने खूब पी रखी होती है और कार डिस बैलन्स होने की वज़ा से पानी में गिर जाती है डैन और वास बच जाते हैं लेकिन रॉबी की पानी में ढूपने की वज़ा से डध हो जाती है इस incident को दो साल बीच चुके हैं अपने बेटे रॉबी की मौत से उसकी मौम नीना अभी तक सदमे में है नीना एक डॉक्टर है लेकिन रॉबी की मौत की वज़ा से वो खुद डिप्रेशन में है और उसने जॉब भी छोड़ दी है डैन अपनी मॉम को रॉबी की टी-शिट उतारने को कहता है जो पहन कर सो रही थी नीना और डैन अभी तक रॉबी की वज़ा से सदमे में हैं फिर हमें उनके घर का स्विमिंग कुल दिखाया जाता है जिसमें पानी नहीं है शायद इस वज़ा से क्योंकि रॉबी की मौत पानी में डूबने की वज़ा से हुई थी फिर वो दोनों मॉल जाते हैं जहां राजा नाम का एक सड़क छाप लड़का उनकी कार साफ करने लगता है डैन उसे गुसे से मना करता है लेकि राजा कहता है कि वो कार को अच्छे से चमका देगा नीना राजा को पैसे देने लगती है मौल में उन्हें पुलिस अधिकारी ल्यूक मिलता है और हाल चाल पूछता है नीना और डैन जब बाहर आकर कार में बैठते हैं, रिवर्स करते हैं वक्त राजा उनकी कार से टकरा जाता है डैन राजा को हॉस्पिटल जाने को कहता है, राजा के पास दवादारू के पैसे नहीं होते नीना उसे अपने घर ले आती है और उसके मरम पटी करती है फिर वो वही खाना खाता है और डैन उसे देख रहा होता है, राजा कहता है उसने कई दिनों से गरम खाना नहीं खाया था फिर नीना उसे बताती है कि ये noodles देन ने बनाए है देन हाध होने जाता है तब नल का pressure ज्यादा होने के वज़ा से पानी निकलने लगता है नीना रॉबी की photo वहाँ से हटाने के लिए कहती है ताकि पानी की वज़ा से वो खराब न हो जाए राजा नल ठीक कर देता है फिर नीना उसे अपने बेटी रॉबी के बारे में बताती है राजा भी अपने बारे में बताता है कि जब वो 5 साल का था उसकी मा मर गई थी राध होती है डैन रॉबी की मौत के लिए खुद को जिमेदार मानता है इसलिए वो हर राध अपने दोस्त के साथ फाइट करता है और अपना गुश्या निकालता है जब वो घंड आता है तो देखता है राजा डॉक्स के साथ है और उने खाना खिला रहा है और वो भी कुत्नों का खाना खा रहा होता है अंदर आकर डैन अपनी माम को रोते हुए सुनता है वो रॉबी की टी-शिट पकड़ कर रो रही थी डैन वहां आता है और नीना राजा को उनके साथ रहने के लिए डैन से पूछती है डैन मना कर देता है क्योंकि राजा उनके अंजान है लेकिन जब डैन सुकर उठता है वो देखता है कि राजा उनके घर की मरमत कर रहा है नीना ने राजा को उनके साथ रहने के लिए बुला लिया था डैन अपने पापा को फोन करता है डैन का पापा नीना के साथ नहीं रहता जब वो आते है और राजा की बार में अंदर ही खुले में ट्वालेट कर रहा था, जब डैन अपने पापा के साथ होता है, उसे पता चलता है कि नीना हॉस्पीटल में एडमिट है, वो भी होश हो गई थी और राजा ने उसे हॉस्पीटल में एडमिट करवाया है, इन सब के पीछे डैन को राजा की शाजिश मैंने के लिए दे देती है, लेकिन डैन को ये बिल्कुल पसंद नहीं आता, रात में डैन राजा की कमरे में जहांक रहा होता है, और वो देखता है कि राजा बैटके नीचे सो रहा है, अगले दिन जब राजा स्विमिंग पूल साफ कर रहा होता है, डैन उसके बैक की तल जाता है, नीना राजा से कहती है कि अगर उसने मना कर दिया है, तो क्यों पीछे पड़े हो, रात में सब डिनर कर रहे होते हैं, तब ही वहाँ जॉन नाम का एक लड़का आता है, जो नीना का लवर था, लेकिन नीना अब उसके साथ कोई रिष्टा नहीं रखना चाती, ज राजा और नीना घर पर दारूपी कर सेलिबरेट करते हैं, और वो सुई में पूल के पास ही सो जाते हैं, थोड़ी देर बाद वहाँ पर डैन आता है, और राजा को अपने साथ चलने को कहता है, और फिर वो उसे खंडर जैसे घर में लेकर आता है, उसे खूप मारता है, अगले दिन राजा के शरील में बहुत सारी चोटे लगी होती है, और नीना उसकी चोटों पर मरम पट्ची कर रही होती है, डैन बाहर से, उन्हें देख रहा होता है, राजा नीना को बताता है कि स्कूल टाइम में उसकी गल्फरेंड थी, और एक दिन स्कूल वालों ने उ राजा डैन से कहता है कि वो बता देगा कि कल राज डैन ने उसे पीटा था, लेकिन जब ल्यूक उसका बयान दर्च करता है, राजा जुड़ बोलता है कि किसी अंजान लड़के ने उसे पीटा है, सुबह लीना राजा और डैन मौल जाते हैं, वहाँ लीना अपना फेस एक शीशे में देख रही होती है, तभी वहाँ जान आ जाता है, लीना डर जाती है, डैन जान को बाहर लेकर आता है, लेकिन तभी पीचे से राजा आकर जान को काफी मारता है, और वहाँ से जाने को कहता है, यह देखकर डैन थोड़ा शौफद हो जाता है, घर पहुचकर नीना राजा को एक बॉक्सर गिफ्ट करती है और डैन राजा के कमरे में झाक रहा होता है नीना के जाते ही राजा अपनी जीन्स उतार कर उन बॉक्सर को पहन लेता है और मास्टर बैटिंग करने लगता है यह सब डैन देख लेता है और डैन को देखते वे राजा देख ले लगता कि राजा उसके सामने उसकी माम को छूरा था दोनों में लड़ाई हो जाती है राजा डैन को पानी में गिरा देता है और बचाने भी खुदी जाता है जब वो दोनों वापस बोट पर आते हैं नीना राजा को डैन को पाने में धक्का देने की वज़ा से राजा को थपड मार देती है रात में राजा और नीना साथ में टीवी देख रहे होते हैं राजा नीना से कहता है वो सोने जा रहा है और नीना को किस करता है नीना को यह अज़ा नहीं लगता डैन राजा के बारे म उसका फोन कहां है वो डैन के सामने ही नीना की बूब्स दबाने लगता है डैन राजा को उसका फोन लटा देता है तब ही राजा की आमस में एक टैटू बना होता है जिसमें एक नाम और डेट लिकी होती है ढेंट ट्रेन से एक आदमी के पास जाता है और उसे पता चलता है कि इस आदमी की वाइफ के पीछे राजा पागल था और जब उसकी वाइफ ने राजा से रिश्टा तूना चाहा तो राजा ने उसे मार दिया लेकिर राजा ने पुलिस को ऐशा शो किया कि उसके डेथ कार का संतुलन बिगड़ने की वज़ा सी हुई थी वो वापस घर लोटता है और देखते है कि राजा उसकी मॉम के सान पहल लॉन में इंटिमेट हो रहा था और उसकी मॉम कह रही थी मुझे छोड़ दो डेन चाको से राजा की पीट पर हमला करता है और राजा मर जाता है फिर उसकी बाड़ी को अपने फ्रेंट की मदद से जंगल में जाकर गार देता है वापस आकर नीना डेन को अपने हाथों से नहलाती है तबी डेन का पापा आ जाता और कहता है लियुक आया है और राजा के बार में पूछ रहा है उसको पता चला है कि उसने कई मडर की हैं नीना और डेन लियुक को बताते हैं कि राजा कल रात यहीं था लेकिन सुभा से पता नहीं कहा है लेकिन डेन के पापा को उनकी बातों प दिश्टा था यह देखर डैन को नीना पर काफी गुसा देगी वह सीडी को तोड़ देता है और स्विमिंग पूल के पास आ जाता है जहां नीना लेटी हुई है डैन स्विमिंग पूल में कूच जाता है लेकिन हम उसे वापस निकलते हुए नहीं देखते शायद उसे सुसा